तब अन्य दिनों की भांति आज भी आपका इस विन टुडे में हार्दिक स्वागत है। वैसे तो मैं कुछ पंद्रह दिनों के बाद आ पाया हूँ आपके सामने स्टूडियो में, तो कुछ लेकर के आया हूँ, जैसा एक आध जगह से कोई ऑफर है, जैसे वैसे तो रोग बीमारियाँ ढेर सारी हैं, उसमें से एक आपको मोटापा अभी के समय में एक विषय बना हुआ है। मोटापा, ओबेसिटी। कुछ लोग दुबले पतले हैं तो ठीक है, उसका स्वास्थ्य एकदम संगठित है, लेकिन में ओवर मोटापा जो हो जाता है वह दुखदाई हो जाता है हम लोगों के लिए। क्या किसी का तोंद बाहर निकल जाना, किसी का चेहरा भकस जाना, शरीर में हर तरह का मोटापन, लेकिन रियली में उसका वजन कम होता है, शरीर मोटा हो जाता है। ऐसा दोष कहाँ से उत्पन्न हुआ? मैं ज़रा सा पीछे जाऊंगा। हमने पूर्व के वीडियो में नाभि केंद्र पर जोर दिया था, भार दिया था। उससे भी पहले हमने डाइट पर विचार लिया था, और ये ओबेसिटी भी आती है वहीं से जहाँ से डाइट डिसकंट्रोल होता है। कारण है हमारे अंतर की कुछ ऐसी ग्रंथियां हैं और उन ग्रंथियों के लगभग मध्य में ही एक थायराइड ग्रंथि होती है, जो मेरे गलनली के पास यहाँ थायराइड और पैराथायराइड दो ग्रंथियाँ होती हैं। इन ग्रंथियों का मुख्य काम है भोजन से प्राप्त कैलोरी ऊर्जाओं को नियंत्रित करना। तमाम भोज्य पदार्थों से संचित जो मेटाबॉलिज्म है उसको नियंत्रण करना। अगर किसी भी कारण से ये थायराइड ग्रंथि निष्क्रियता को प्राप्त होता है तो हमें ओबेसिटी समा जाती है, यानी हम मोटापे की ओर चले जाते हैं। और अंदाज से ज़्यादा मोटापा दुखदाई होता है, बैठने में दिक्कत, उठने में दिक्कत, चलने में फिर दिक्कत, फिरने में दिक्कत। तो सवाल है <clears throat> thyroid. Thyroid के पीछे छोटी छोटी चार ग्रंथियां होती है। जो फैट का स्टॉकिस्ट है वो वो फैट को अपने स्टॉक में रखता है।
और फैट का संचालन सही सलामत ठीक ठीक नहीं हो पाता है। जैसे मैं मोटापे की ओर जाता हूँ तो हर किसी बात के समाधान के लिए दो बातें आती है, दो पक्ष आती है, एक प्रिवेंटिव, एक क्यूरेटिव। क्यूरेटिव घर में नहीं है, वो बाज़ार में है, अस्पताल में है, बड़े बड़े डॉक्टरों के पास में है। लेकिन यह भारतीय मान्यताओं में ये बात है, प्रिवेंशन, घर में वैद्य, घर का तजुर्बा, इसी को हमने कहा प्रिवेंटिव साइड, बचाव के पक्ष। अगर ये आपकी मजबूत होती है तो क्यूरेटिव फैल है। और इस बचाव के पक्ष में क्या, तो मोटापे में हम सबसे पहले फैटी डाइट को छोड़ दें, या छोड़ ना सकें तो कम से कम लें। फैटी डाइट क्या होता है? तेल, घी, मक्खन और अंडे, इसमें ज़्यादा फैट होता है। और फैट से प्राप्त कैलोरी हमारे शरीर में क्या काम करती है, तो यह मांसपेशी विस्फारक होता है और मांसपेशी में इतना ज़्यादा चर्बी को बढ़ाता है कि वही चर्बी मेरे तोंद को निकालता है और लास्ट में हम मोटापे की टेबलेट खाते हैं। अगर इसको शुरू से हम संतुलित करें कि फैटी डाइट को हम कम लें, अच्छा है कि हम थायराइड से बच सकते हैं। एक बात हुई। दूसरी बात हुई, घर में रखी हमारी साइकिल है या कोई मशीनरी औजार है, ज़्यादा दिन निश्चल जगह पर रहने के बाद उसमें जंग पकड़ता है, जाम हो जाता है। उसको फिर रोड पर लाने के लिए उसको साइकिलिंग करना पड़ता है, सफाई करनी पड़ती है, तेल डालना पड़ता है। तो अगर हम शरीर को ज़्यादा रेस्ट देते हैं या ज़्यादा एक अवस्था एक स्थिति देते हैं तो मेरे भी शरीर में मूवमेंट कम होने के चलते ये भी जाम होता है। आज योग भारत में एक मुख्य मुद्दा है और भारतीयों को योग विज्ञान में आगे जाते देख आज इसका रिसर्च आपको हार्वर्ड विश्वविद्यालय में हो रहा है। क्या सच में योग से लोग कुछ प्राप्त हो रहा है, लोग कुछ प्राप्त कर रहा है, इसका भी रिसर्च चल रहा है। वहाँ रिसर्च ही चल रहा है, यहाँ योग से लोग अनेक प्रकार के लाभ ले लिए हैं। जैसे आपको मान के चलिए थायराइड, थायराइड के लिए एक बहुत अच्छा पतंजलि प्रकरण में ही आता है, जिसको हम भस्त्रिका प्राणायाम कहते हैं। उसमें एक मिस्ट्री है।
यह है भस्त्रिका। <coughs> होता क्या है, इस रिस्पायरेशन इस रिस्पायरेशन से हम अपने फेफड़े पर धक्का मारते हैं। तो ये तो आम कॉमन बात है कि सब कोई जानते हैं कि सांस का अंतिम दरवाज़ा फेफड़ा ही है मुख्य रूप में। उसके बाद जो सांस कहीं शरीर में जाता होगा तो वह हार्ट डिस्ट्रीब्यूट्स करता है ऑक्सीजन को, तो वह ब्लड के माध्यम से भेजता है। लेकिन प्राणवायु मुख्य रूप से फेफड़ा तक ही जाता है। लेकिन ये असर आपके पेट पर कैसे करेगा, ये जनाना चाहते हैं हम आपको कि जैसे ही हम सांस का धक्का फेफड़े में देते हैं तो फेफड़े में उस दबाव को देख करके ये जो बारह पसलियां हैं हमारी यहाँ से यहाँ तक, तो cosmetic part of this body, हृदय, पेनक्रियाज, लीवर, आमाशय, गोल ब्लाडर, ये सब बारह पसलियों के अंदर ही आता है। आंत है इसके नीचे, तो आंत और इस ऊपरी अंगों के बीच में एक इस प्रकार का डायफ्राम होता है। तो ये डायफ्राम सावधान हो जाता है, जब आप सांस से धक्का देते हैं तो ये डायफ्राम सावधान हो जाता है। तो डायफ्राम इसको भी नियंत्रित करता है, इधर भी धक्का मारता है। चूँकि भस्तिक भस्त्रिका प्राणायाम में ये थायराइड के ऊपर में अच्छा खासा असर करता है। तो अपने जीवन में अपना लें दो मिनट, और कब का दो मिनट, साधारण सी बात है, जगने से दो मिनट पहले या सोने के दो मिनट, सोने से दो मिनट पहले, जगने से दो मिनट पहले आप जग जाएं, सोने के दो मिनट बाद आप सोएं, बस हो गया। दो मिनट, तीन मिनट, चार मिनट, पाँच मिनट तो हद से ज़्यादा हो गया। अच्छा, यदि आप इसी प्रक्रिया को सोने के बाद करते हैं, सोते वक्त करते हैं, तो कृपया एक काम और कर लीजिएगा। वह क्या है, तो हमने जो ये आपको नाभि केंद्र के विषय में कहा, नाभि केंद्र को मैं बहुत डीप में ले जाऊंगा आगे आने वाले समय में। ये जो हमने नाभि के विषय में बताई थी, तो नाभि को भी नियंत्रित करने के लिए जैसे आप सोते हैं ऐसे यूं, तो पाँच मिनट के लिए पैर को इतना साठ डिग्री पर दो मिनट कम से कम रखिए, रखने में बड़ी मज़ा आएगा। हाथ को दोनों सीधा रखिए, एक मिनट में शायद बुझाएगा ये क्या जंजाल है, लेकिन प्रयास कीजिए, अभ्यास कीजिए दो मिनट इस पैर को ऐसे रखने के लिए। तो ऐसे जब रखते हैं तो ये जो है नाभि को एकदम नियंत्रित करके वो अपने जगह पे लाता है। और नाभि को हमने मिस्टीरियस वजह इसलिए दी थी कि नाभि जो है देखिए, जीवन जन्म से लेकर मृत्यु तक, ठीक है। इस तारीख में आपने जन्म ली और इस तारीख में आप मृत्यु को प्राप्त हो जाएंगे, तो वही ना आपकी उम्र है। उसमें न तो कभी फेफड़ा रेस्ट करता है, न हार्ट रेस्ट करता है। आराम ये दोनों में से और कोई अंग सो जाए, आंख सो जाए, कान सो जाए, चेतना सो जाए, सब कुछ सो जाए, लेकिन ये दो नहीं सोता है। धड़कन चलती रहती है और फेफड़ा अपना काम करता रहता है। सांस, सांस और धड़कन, ये दो चीज़ बंद नहीं होता है। तो नाभि को जो हमने आपको मिस्ट्री कहा, हम इसलिए नाभि पर ज़्यादा जोर देते हैं कि चेतना के तीन केंद्र, एक केंद्र तो हृदय है ही है, लेकिन इसको आप अगर डीपली अध्यात्म के ओर ले जाएंगे तो चेतना का केंद्र ये हो जाता है। दो, आ, तीसरा केंद्र इसका कहाँ है? नाभि में भी है। अब कहें आप नाभि में कैसी चेतना होती है, वो तो जड़ वस्तु हुआ, जड़ पदार्थ हुआ, लेकिन नहीं जनाब। बच्चे जब माँ के गर्भ में होते हैं, उसका फेफड़ा नहीं धड़कता है, उसका दिल नहीं धड़कता है। नौ महीना, दो मिनट नहीं, चार मिनट नहीं, नौ महीना उसका फेफड़ा और हृदय दोनों निष्क्रिय होता है। जन्म लेने के बाद ये दोनों अपना काम शुरू करता है। लेकिन नौ महीने के उम्र को कैसे उसने जिया? वही नाभि से। उस वक्त उसकी चेतना उस नाभि में थी और उसकी नाभि उसके माँ के नाभि से जुड़ा हुआ रहता है, जिसको जन्म लेने के बाद दासी काट देती है। इसीलिए मैं बार-बार नाभि पे आपको जोर दे रहा हूँ कि नाभि को नियंत्रण में रखें, भस्त्रिका प्राणायाम करें। और ये तो मेडिकल दुनिया है, जिन भाइयों को संभव हो थायराइड के बीमारी में, तो थोड़ी सी बाज़ार से ले आकर के इसकी बहुत कम दवाई होती है, दो चार। सबसे पहले आता है मोटापा नियंत्रण करने के लिए थूजा ऑक्सीडेंटल, और दूसरी दवाई आती है थायरोडिनम नाम की, और तीसरी दवाई आती है महिलाओं के लिए कैलकेरिया कार्ब, पुरुषों के लिए कोई ज़रूरी नहीं है। और एक आता है फ्यूकस इंडिका, जो मेल फीमेल दोनों में, थूजा, थायरोडिनम, फ्यूकस इंडिका, आ, एक दवाई और आप <coughs> फाइटोलेका नाम की दो दवाई आती है होम्योपैथ के क्षेत्र में। एक होता है फाइटोलेका बेरी, एक होता है फाइटोलेका डिसेंड्रा। तो फाइटोलेका डिसेंड्रा जो है वह महिला रोग की दवाई है, और फाइटोलेका बेरी जो है ये पुरुष और महिला दोनों में है, लेकिन मात्र ओबेसिटी के लिए, मोटापे के लिए। इस पांचों दवाइयों को एक दो महीना प्रयोग करें, आपको थायराइड से मुक्ति मिलेगी।